इसकार केस बुलिट्टिट में मैं हूँ आपके साथ रितू गयानवानी इस वक्त सबसे पहले बात बड़ी खबर की नीट परिक्षा पर सुप्रीम कोट का आदेश आया है पूरे नतीजे ऑनलाइन जारी किये जाए जी हाँ शनिवार दोपार 12 बज़े तक जारी हो नीट के नतीजे ऑनलाइन जारी करने की बात कही गई है शनिवार दोपार 12 बज़े तक नीट के नतीजे जो है जारी हो जाए या आदेश जारी किये गए हैं एंटिये पूरे नतीजे ऑनलाइन जारी करें छात्रों के पहचान गोपनिये रखी जाए ये भी कहा गया है ये बड़ी जानकारी के लिए सहयोगी सुशील पांडे हमारे सा जुड़ गए हैं सुशील सुप्रीम कोट का बड़ा आदेश जो पूरे नतीजे हैं ऑनलाइन जारी किये जाए जार्ज के मुताबिक जो ब्रीच हुआ है लीक का सब्सक्राइब के द्वारा नहीं प्रियोग किया गया उसके लिए ने प्राइबेट कोरियर क्यों किये जब इस पूरी परिक्षा में 400 करोर रुपए उन्हें मिले थे हाला कि सुप्रीम कोट में ये भी सवाल किया है केंदर सरकार और NTA से कि बिहार पुलिस के द्वारा इस पूरे मामले में जो इन्वस्टिगेशन की गई उसकी भी एक स्टेटस रिकोर्ट दाखिल की जाए क्योंकि बार पार NTA और केंदर स सुषी फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया गर्चे रॉली मुढबेड के बाद घटना असल का वीडियो सामरी आया नकसली मुढबेड के बाद ग्राउंड जीरो का वीडियो आया है मौके पर अब भी मौझूद है नकसलीयों का सामान बता देश तीजगर महराश्ट सामानों ने बारा नकसली मार गिराय थे और कई सारा सामान यहां पर आप देख रहे हैं नकसली सामान बरामत किया गया है बारा नकसली यहां पर धेर हुए थे कल मुढबेड होई थी बारा नकसलीयों को मार गिराया गया था और उसके बाद यह तस्वीरें आप देख रहे और बड़ी मातरा में जो सामान है नकसलियों का वो भी यहां से बरामत किया गया है तो मौके से नकसलियों का सामान गोलियों के निशान तमाम ये चीजें इस वीडियो में कैद हुई हैं ये बड़ी सफलता कह सकते हैं हम जवानों के लिए कि नकसलियों के खात्मे के लिए जिस तरह से ततपरता लगातार दिखाई जा रही है लगए-लगए अभियान चलाया जा रहे हैं बड़ी-बड़ी कारवाईया हो रही है और इसी बीच कलमुट भेर जो हुई उसमें बारा नकसली मार गिराए गए ये बड़ी सफलता जवानों के लिए है नकसलवाद को पूरी तरह से खत्म करना है जिस तरह से नकसलवाद 36 गड़ में लगातार बड़ता दिखाई दिया कुछ समय पहले तक और उसके बाद जवान सतर कुए सरकार सतर कुई और अभियान अलग- लग जगा कैम्प लगाए गए जवानों के द्वारा कि नकसलवाद को कैसे न कैसे करके खत्म करना है और उसमें अब सफलता मिलती हुए लगातार नजर आ रही है आप लगातार देख रहे होंगे कई दिनों से कि कई सारे नकसलियों को मार गिराया गया कई सारे नकसलियों सब्सक्रक्राइब नक्सलवाद के खातमे पर जो सरकार की और से दिया जा रहा है जवानों की और से दिया जा रहा है उसमें कहीं न कहीं सफल्टा मिल रही है घक जब Jack साथमान भड़ी सफलता तो जवानों को मिली मिली है अब ये ताजा वीडियो भी सामनी आया है कल जो मुटभेड हुई उसके बात का और कई सारा सामान भी इसमें नजर आ रहा है गोलियों के निशान जी देखिए मुटभेड के बाद जो है जब नक्सली अपना जो टेरा या कैम्प बना कर रखते हैं जो सुरक्षावल के जवानों से छूप कर इस थल पर रहते हैं और मुटभेड के छूप कर रहते हैं जो है अपने साथ जो है देनी कुप योग के समान हत्यार और जो है विस्पोटक समागरियां ये सब जो है रखते हैं और इनकाउंटर कल जब हुआ था उसके बाद जो है आज की आज जो है मुटभेड के बाद जो वहां से तस्वीरे निकल कर सामने आई हैं उसमें बहुत से दवाईयां और नकसलियों के कपड़े और देनी क समान जो थे वो सब वहां से अभी भी जो है वहां पर मौझूद है और कुछ दवाईयों को जवानों ने वहां पर घटना इस्थल पर ही जला दिया है जी ठीक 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 बहुत बहुत शुक्रिया खेमना रायन जानकारी को साजा करने के लिए पर अभी ये तस्वीर आपको दिखा रहे है कि मुढबेड और IED BLAST IED PLANT कर रखा था इन नकसलियों ने लगातार ये कायरना खरतूत नकसलियों के सामने आती है बौकलाहट सामने आती है और एक बार फिर से ये बौकलाहट सामने आई है जहांपर इन्होंने IED BLAST किया जिसमें कई सारे जवान जो है इसकी चपेट में बीजापुर में शहीद हुए जवानों को जगदलपुर में गार्ड ओफ ओनर दिया गया बस्तर सांसत कलेक्टर महपौर चित्रकोट विधायक समेट फुलिस वभाग के अधिकारियों ने जवानों को सद्धान जनी गी वतादें बीजापुर में IED BLAST में दो जवान शही हुए IED BLAST में चार जवान खायल हो गए गार्ड ओफ ओनर के बाद शहीद जवानों के पार्थिफ शरीर को उनके ग्रेग्राम भीजा गया और बात राइपुर की जहां पर सेक्स रैकेट का खुलासा हुआ एक महीला सहिद चार लोग गरफतार हुए है मुझगहन के घर में पुलिस ने रेड मारी पुलिस को यहां पर शिकायत मिली थी कि यहां पर सेक्स रैकेट चलाया जा रहा है और यहां पर रेड मारी गई बड़ी कारवाई को अंजाम दिया गया बता दे एक महीला सहिद चार लोगों की गरफतारी इस मामले में हुई है अब इनसे पूछताज भी जारी है कि कबसे यहां पर इनकी सक्रियता थी कबसे यह रैकेट इनकी द्वारा चलाया जारा था कौन कौन इसमें शामल है यह लोग कहा के रहने वाले हैं यह तमाम वो पहलू है जाज के जन पर जाज परताल अब चल रही है साथी साथ जिनकी गरफतारी हुई है उनसे पूछताज भी जारी है तो यह आपको बता दे मुझगहन के एक घर में सक्स रैकेट चलाया जारा था जहां पर पुलिस ने रेड मारी और आपको बता दे कि इस बारे में शिकायत लोगों के द्वारा पुलिस को की गई थी जिसके बाद पुलिस इसने एक्शन लिया मुझगहन के घर में रेड मारी और इनकी गिरफतारी की गई एक महिला भी इसमें बताए जारी है शामिल अब यह जांच का विशे है कि महिला कहां की रहने वाली है कौन है यह कुछत कौन है कंके रहने वाले है क्या इनका खोई बड़ा के लोग है गै पर अभी जांच परताल भी चल रही है गिरफतारी हो गई है तो उच्टाज भी इनसे कडाई से हो रही है। जब ये घूस ले रहा था तब का ये वीडियो जो है ये सामने आया और इसी वीडियो के आधार पर कारवाई को अंजाम दिया गया। ये वीडियो हमने प्रमुक्ता से दिखा था ये खबर भी प्रमुक्ता से हमने दिखाई थी और जमेदारों से जवाब मांगा था। प्रमुक्ता से ये खबर हमने रिखाई थी खबर का असर भी देखने को मिला है। जी है देखे जिस तरी के अधिकार भूले जो पर होता है का दस्तावेज होता है ग्रामीनों के लिए काफी एहमेत रखता है। और उस दस्तावेज को निकालने के लिए वो ग्रामीन से दो हजार रुपए की रिसवत ले रहा था। लुसाथ में ये भी कह रहा था कि सहाब लोगों का दवाव रहता है इसलिए मैं पैसा मांगता हूँ। तो सहाब लोगों रिसवत खुद लेता था लेकिन सहाब लोगों अधिकारियों के उपर आरोब लगा रहा था। जैसी खबर दिखाई गई कालेक्टर कुनाल दुगावात में इसमें तूरंत एकसान लेते हुए इसकी जाच करवाई और तरशिदा से प्रतिवेदान लेकर वीडियो के पुष्टी करते हुए साहाब ग्रेट 2 जो बाबू है रिशवत लेते हुए पकड़ाया था उसे न लगामन पर लगाई जाए कि जिस तरह से ये बेधड़क लोगों को लूटते हैं या रिशवत मागते हैं ये ना कर पाए यह काफी इस पर लगामने की ज़र्वात है क्योंकि अक्सर जो रिशवत का मामला है उसमें ग्रामिर ही फस्ते हैं क्योंकि ग्रामिरों को छोटे- ज़र्वत परसी है और वो तहसील कारे ले जाते हैं जहां सो ने कभी आधार काच के लिए कभी जंग खेती किसानी के लिए दस्तावेज निकालना होता है और बाबू उसका नाजाच पादा उठाते हैं और उसे रिशवत की मांग करते हैं मजबूरी बस ग्रामिरों को ये रिश्वत देना परता है क्योंकि दस्तावेज से बिना उनके काम अधूरे रह जाते हैं तो इसका लगाना जर्मी ताकि जो छोटे चपके यह हैं खासा ग्रामिर इलाखें के लो वो इस सब से बच पाया उन्हें रहात मिल पाए बहुत बहुत शुक्रिया विवेग जानक हो चुका है यह तस्वीरें राइपूर से सामनी आई है जहां पर यूबख बदमाश एक यूबख को पीटते वे नजर आ रहे हैं जदा जनकर लिंगे सहयोगी यूगल तिवारी हमारे साजुड़ गए हैं यूगल पुलिस प्रशासन को खुली चनौती इन बदमाशों के द्वारा ये बिल्कुल देखे इस तरह से बेरहमी से जो बदमास है आरोपी है वो पीटाई कर रहे हैं और राम नगर चोकी में आरोपियों के खिलाब मामला दर्ज है प्रिंस जो बागड़े है उसने अपने सोसल एकाउंट पे ये वीडियो है उसे वाइरल किया है और त देखे किस तरह से दिल दला देने वाली तस्वीर है और ये विचलित भी करती है अब इन आरोपियों के तलाज में पुलिस उटी हुए तो दूसरी और पुलिस को चुनावती हुए सोसल एकाउंट पे अपने ये वीडियो को वो वार्यल कर रहे है जी बहुत बहुत बहु प्रयास भी लगातार किया जा रहा है जामुल थाना शेत्र का ये पूरा मामला है ये तस्वीरें आप देखे कितनी भयानक ये तस्वीरें हैं कितनी भीशन आग की ये तस्वीरें हैं लगातार आग यहां पर फैलती चली गई हलाकि अब भी प्रयास जा रही है यहां पर आग भुजाने के शिवम हाई टेक फाक्टरी की ये तस्वीरें इस वक्त आप देख रहे हैं जहां पर धीशन आग ये लगी और त्रिजसे भुजाने का प्रयास अब भी किया जा रहा है शूर्ट सर्किट वज़ा बताई जा रही है शुर्वाती जाच में फिलाल ये जाच प्रयास जा रही है आग भुजाने के विलासपुर में चलती स्कूटी में आग लग गई स्कूटी जलकर पूरी तरह से खाक हो गई स्कूटी सवार यूवक ने अपनी भाग कर जान बचाई बता दे शौर्ट सर्किट से आग लगने की आशंका जताई गई है ये दस्वीर आपके सामने विलासपुर में चलती स्कूटी में अचानक से आग लग गई और देखते ही देखते ये स्कूटी पूरी तरह से जलकर खाक हो गई राहत की बात ये है कि स्कूटी सवार यूवक ने समय रहते स्कूटी रोग दी और वहां से भाग निकला वरना बड़ा हाथ बसा हो सकता था वो भी इस आग की चपेट में आ सकता था बताया जा रहा है कि शौट सर्किट हुआ होगा जिसी वज़े से आग लगी है अगल भलोगा बाजार मामले की जांच अपने सो चुकी है बता दें नियाइक जांच आयो क्या ध्यक्ष गिरौत पूरी पहुंचे गिरौत पूरी के अमर गुफा पहुंचे हैं सीबी वाचपाई जैतखाम तोड़ फोड के मामले में पुजारी से बातचीत हुई है उनकी तो आयो क्या ध्यक्ष गिरौत पूरी पहुंच रही है यहां पर लोगों से बातचीत की और पूरे घटना करम की जांकारी भी ली है उन्होंने अब देखने वाली बात होगी कि जांच में कितनी और जादा तेजी आती है तो बलोदा बाजार हिंसा पूरे मामले में लगातार जांच परताल चल रही है जदा जानकारी लेंगे योगेश हमारे साथ जुड़ गए है योगेश बलोदा बाजार मामले में लगातार जांच परताल तेज चल रही है पर अब लगराए कि अध्यक्ष पहुंचे है आय कि इसके बाद गिराउस्पुर्ण की जो माकोनी में अमर गुख में जहां पर जैत्खाम की तोड़ प्रोवी थी उजगा पर पहुंचे और पुजारी सुनों ने बाच्चिप की पुजारी से बाच्चित का दान उन्होंने पूचा कि यह तपक्स है इस थाले क्या है अन्य जो जानकारी उसके बारे मिली उसके बाद जैत्खाम की पहुंचे के ग्रामिड शूरों ने बाच्चिप भी की और उनका साफ़तार पर कहना है कि पहले पक्चकारों को सुनवाई का मौका दिया जाएगा उसके बाद जो पक्चकार हैं वो अपने अपने जो साक्ष है दस फिर से दावरा होगा और इसके बाद जान चलिए पूरा करने को प्रयास करेंगे ठीक बहुत-बहुत शुक्रिया जानकारी को साजह करने के लिए योगेश वन परियावरण और जलवायू परिवर्तन राजमंत्री संजे शर्मा ने प्रोजेक्ट वन ट्री मुहीम के लिए निउस जेटीन को बढ़ाई दिया उन्होंने कहा कि जिस तरह से पेड़ काटे गए और प्रकृति को नुकसान पहुंचाया गया पौधी लगा कर इस नुकसान को कम किया जा सकता है उन्होंने कहा कि इससे परियावरण काफी शुद्ध होगा और ग्लोबल बॉंबिंग में से जो है निजात मिलेगी मेरा ही मानना है कि जिस परकार से पेड़ो काटाई हुई है अवेक माने काटाई हुई है प्रकृति के साथ छेड़शाख थरने का काम हम लोगों में जो किया है उस छेड़शाख को खतम करने का काम पौदा लगा के खम कर सकते हैं और प्रकृति को पुने प्रकृति के निश्री थूप से पर्यावान पर शुब्दी आने और जो कर्मी के उत्रस्त को में चीला, टेमपरिचर जवारा बड़ा, उससे हमको निजात में देगा, लिकि न्यूज एटीन ने जो मुहीम नी है, बौदा लगाने की, और विशेश रूप से हमारे देश की यश्रस्वी प्रधान मंत्री बौदाय ने आववान के आदेश की जलता से, एक पौदा अपनी माखे नाफ जरूर लगा है